हेलो स्टूडेंट्स, तो कैसे हैं आप सब। मैं सत्यम प्रशांत कौशल आ गया हूं class 12 physics का ray optics के अंदर reflection in a plane mirror का एक नया लेक्चर लेके, जिसमें मैं आज आपको पढ़ाने जा रहा हूं velocity in a plane mirror. ये लेक्चर इंपॉर्टेंट है जो बच्चे क्लास ट्वेल्थ में हैं या जेई और NEET जैसे एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए हेडिंग लगा लीजिए velocity in a plane mirror, और उसके अंदर सबसे पहला केस जो हमें पढ़ना है वो है when object moves perpendicular to the mirror. मान लीजिए ये हमारा कोई एक Plane Mirror रखा है बच्चों, और इस मिरर के रिफ्लेक्टिंग सरफेस के लेफ्ट साइड कोई एक ऑब्जेक्ट प्लेस्ड है। मान लेते हैं वो ऑब्जेक्ट ओ है जो कि इस मिरर के लेफ्ट साइड प्लेस्ड है। अगर मैं आपसे पूछूं इस मिरर के रिस्पेक्ट में इस ऑब्जेक्ट की इमेज कहां बनेगी, तो आपने प्रीवियस लेक्चर में पढ़ा था कि अगर ऑब्जेक्ट इस रिफ्लेक्टिंग सरफेस के लेफ्ट साइड प्लेस्ड है तो मिरर के बिहाइंड इमेज बनती है, या कह लो इसके बैक साइड पे बनती है, या कह लो राइट साइड बनती है। क्लियर? तो इसका मतलब यह है, यहां से हम कह सकते हैं हमारी इमेज कहां पे फॉर्म होगी। चलिए सबसे पहले रेफरेंस लाइन बना लेते हैं। अगर ऑब्जेक्ट लेफ्ट साइड है तो इमेज बच्चों राइट साइड बनेगी, खत्म बात, यानी कि आई इमेज इस मिरर के बैक साइड बनेगी। क्लियर? अच्छा, अगर मैं आपसे पूछूं इस ऑब्जेक्ट और इस इमेज का distance with respect to mirror क्या है, तो मान लेते हैं मिरर से ये ऑब्जेक्ट एक्स डिस्टेंस पे प्लेस्ड है। क्या ये मिरर से एक्स डिस्टेंस पे ऑब्जेक्ट प्लेस्ड है, और मान लेते हैं इस मिरर से ये इमेज वाई डिस्टेंस पे प्लेस्ड है। क्लियर हुई बात की नहीं? पक्का? अच्छा, एक बात तो तय है कि x is equals to y होगा, क्योंकि आपको मैंने नोट करिए प्रीवियस लेक्चर में बताया था, क्या बताया था कि जो ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस होता है फ्रॉम द मिरर वही सेम डिस्टेंस होता है इमेज का डिस्टेंस फ्रॉम द मिरर। क्या ये बात समझ में आई कि नहीं? प्रीवियस लेक्चर में मैंने आपको बताया था ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस फ्रॉम द मिरर जो होगा वही सेम डिस्टेंस होगा इमेज का डिस्टेंस फ्रॉम द मिरर। इसका मतलब ये है x is equals to y होगा। क्लियर हुई बात की नहीं? पक्का? अच्छा, एक बात नोट करिएगा, ये जो डिस्टेंस आपने देखा है x और y कहां से देखा है? विद रिस्पेक्ट टू मिरर देखा है। तो यहां पे एक पॉइंट लिखिए बच्चों, विद रिस्पेक्ट टू मिरर, यानी कि W R T. Clear? With respect to mirror हम कह सकते हैं x is equals to y होगा। मगर एक बात और नोट करिए, आप किसके रिस्पेक्ट में देख रहे हो? मिरर के रिस्पेक्ट में देख रहे हो। इसका मतलब क्या है कि ऑब्जेक्ट मिरर के रिस्पेक्ट में लेफ्ट साइड प्लेस्ड है, तो इमेज राइट साइड बन रही है। इसका मतलब क्या है, ये दोनों एक दूसरे के नेगेटिव हैं, अपोजिट हैं। क्लियर हुई बात कि नहीं? इसलिए यहाँ माइनस साइन लगाना मस्ट है। क्लियर? अच्छा, अब बात करें वेलोसिटी की। अगर ये ऑब्जेक्ट मूव करने लगे किसी वेलोसिटी से, तो ये इमेज किस तरफ मूव करेगी, किस वेलोसिटी से, ये सारी बातें जानना है, तभी तो इस चैप्टर का नाम है, लेक्चर का नाम है velocity in a plane mirror. <coughs> समझ गए? अच्छा, अगर हमें वेलोसिटी के कॉन्सेप्ट को जानना है तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा, x और y को बोथ साइड डिफरेंशिएट कर दो with respect to time dt। Clear? तो यहां से हम कह सकते हैं, बोलिए dx by dt is equals to minus dy by dt। Clear हुई बात की नहीं? पक्का? इसका मतलब क्या है, differentiation of x with respect to time इस किसके बराबर है, negative of differentiation of y with respect to time. Clear हुई बात की नहीं? अच्छा, dx by dt क्या है, rate of change of x with respect to time. X यानी कि ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस कितना चेंज हो रहा है विद रिस्पेक्ट टू टाइम, यही तो वेलोसिटी ऑफ ऑब्जेक्ट होगी। तो dx by dt की, की जगह क्या लिख सकते हैं, VO velocity of object is equals to क्या, माइनस dy by dt। ये क्या है, differentiation of y with respect to time dt। अच्छा, y का चेंज यानी कि इमेज की पोजीशन का change with respect to time, वही क्या होगा, velocity of Image. तो यहां पे हम dy by dt की जगह क्या लिख सकते हैं, vi यानी कि velocity of Image. इसका मतलब क्या है, यहां से हम कह सकते हैं velocity of object is equals to minus velocity of image. पहले ये ब्रैकेट में डालिए। क्लियर हुई बात की नहीं? पक्का? और ये रिलेशन भी कैसा है बच्चों, विद रिस्पेक्ट टू मिरर है। नोट करिएगा किसके रिस्पेक्ट में ये वेलोसिटी का रिलेशन आया है, with respect to mirror. Clear हुई बात की नहीं? अच्छा, एक बात नोट करेगा, ये जो ऑब्जेक्ट है और इमेज है, देखिए ध्यान से, परपेंडिकुलर मूव कर रहे हैं। मानिए ये आपका ऑब्जेक्ट है, ये ऐसे मूव कर रहा है इस मिरर के परपेंडिकुलर। कैसे मूव कर रहा है? परपेंडिकुलर मूव कर रहा है। किस डायरेक्शन में बोलिए बच्चों? राइट साइड मूव कर रहा है। तो इमेज किधर मूव करेगी? लेफ्ट साइड मूव करेगी। किस तरफ मूव करेगी? लेफ्ट साइड मूव करेगी विथ सेम स्पीड। अगर ये ऑब्जेक्ट 5 मीटर पर सेकेंड से इस मिरर के टुवर्ड जाएगा तो ये इमेज भी इस मिरर के टुवर्ड जाएगी with 5 metre per second. Speed same होगी, बस डायरेक्शन अलग है। ऑब्जेक्ट राइट साइड मूव कर रहा है मिरर के और इमेज लेफ्ट साइड मूव कर रही है, इसलिए ये नेगेटिव साइन आ रहा है, मगर दोनों की स्पीड या कह लो वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड सेम रहेगा।
<coughs> क्लियर हुई बात की नहीं? पक्का समझ गए? एक बात नोट करिएगा, अभी ये ऑब्जेक्ट इस मिरर के सिर्फ और सिर्फ परपेंडिकुलर मूव कर रहा है, परपेंडिकुलर, इधर उधर नहीं मूव कर रहा। क्लियर हुई बात की नहीं? फिर से समझाते हैं, ध्यान से सुनिएगा। मान लीजिए आपका ये ऑब्जेक्ट, बोलिए, मान लीजिए 5 मीटर पर सेकेंड की वेलोसिटी या कह लो स्पीड से इस तरफ मूव कर रहा है, टुवर्ड द मिरर मूव कर रहा है, तो इमेज भी किधर मूव करेगी? टुवर्ड द मिरर मूव करेगी विथ 5 मीटर पर सेकेंड। अगर मैं आपसे पूछूं कि भाई इमेज की स्पीड क्या है, तो 5 मीटर पर सेकेंड, और वेलोसिटी पूछूंगा तो क्या कहोगे? माइनस फाइव मीटर पर सेकेंड, क्योंकि ये नेगेटिव डायरेक्शन है। क्लियर हुई बात की नहीं? मिरर को आप एक ओरिजिन समझ लो, left side negative, right side positive, बात खत्म। क्लियर? पक्का? कोई दिक्कत की बात नहीं होनी चाहिए। यहां पे ऑब्जेक्ट की वेलोसिटी क्या है? 5 मीटर पर सेकेंड। इमेज की वेलोसिटी क्या है? माइनस फाइव मीटर पर सेकेंड, क्योंकि वेलोसिटी एक वेक्टर क्वांटिटी है, डायरेक्शन भी देखना पड़ेगा। क्लियर हुई बात की नहीं? इस रिलेशन को नोट करिए सबसे पहले। हो गया? चलिए अब आइए करते हैं क्वेश्चन, ध्यान से देखिए बच्चों। यहां पे देखिए, फाइंड, बोलिए, find velocity of image, find velocity of image क्या होगी? इमेज की वेलोसिटी। एक केस देखिए, ये डंडा ले आया हूं, बाहुबली की तलवार है, भोग दूंगा। चलिए, अरे भैया मिरर बनाना है सिर्फ, कहोगे सर बड़े खतरनाक हैं, मिरर बनाने के लिए इतनी खतरनाक तलवार लिया है। चलिए देखिए बच्चों, ये हमारा मान लीजिए मिरर है बच्चों, क्या है? मिरर है। और इस मिरर के लेफ्ट साइड कोई एक ऑब्जेक्ट रखा है, मान लेते हैं ओ ऑब्जेक्ट है, और ये ऑब्जेक्ट की वेलोसिटी कितनी है? 5 मीटर पर सेकेंड गिवन है। और ये ऑब्जेक्ट किस स्पीड से मूव कर रहा है? 5 मीटर पर सेकेंड। किस तरफ मूव कर रहा है? टुवर्ड द मिरर मूव कर रहा है, या कह लो राइट साइड मूव कर रहा है। क्लियर? अच्छा, कोई दिक्कत की बात नहीं है। इमेज कहां बनेगी बच्चों? इसके राइट साइड बनेगी और सेम डिस्टेंस पे बनेगी। क्लियर? और उसकी वेलोसिटी क्या होगी? हमें क्या निकालना है? Velocity of Image यानी कि वी आई निकालना है। क्लियर? कैसे निकालोगे जरा ध्यान से देखो बच्चों, मैंने आपको क्या बताया, मैंने आपको यही तो बताया है। अगर ऑब्जेक्ट की वेलोसिटी क्या है, माइनस फाइव मीटर पर सेकेंड है, क्या है? माइनस फाइव मीटर पर सेकेंड है। क्लियर? अच्छा, तो इमेज की वेलोसिटी क्या होगी? इमेज की वेलोसिटी क्या होगी? माइनस फाइव मीटर पर सेकेंड होगी। बात खत्म। क्लियर हुई बात की नहीं? अगर ऑब्जेक्ट, बोलिए बच्चों, इस मिरर के किस तरफ मूव कर रहा है? राइट साइड मूव कर रहा है, या कह लो टुवर्ड मूव कर रहा है, तो इमेज किधर मूव करेगी, इमेज किधर मूव करेगी, ये भी इस मिरर के टुवर्ड मूव करेगी, या कह लो लेफ्ट साइड मूव करेगी। लेफ्ट साइड मूव कर रही है इसलिए यहाँ पे माइनस आ रहा है। क्लियर हुई बात की नहीं? पक्का? स्पीड सेम रहती है, बस साइन चेंज कर देना होता है। क्लियर? पक्का समझ गए होंगे। बहुत ही सिंपल केस था। एक बात नोट करिएगा, ये जो आपने सबसे पहला केस देखा है, इस केस में जो आप मिरर देख रहे हो बच्चों, ये रेस्ट पे है। मिरर हमारा रेस्ट पे है, इसका मतलब वेलोसिटी ऑफ मिरर जीरो है। वेलोसिटी ऑफ मिरर जीरो है। ये सबसे पहला केस का क्वेश्चन हमने करा दिया है। क्वेश्चन नंबर वन डाल लीजिए और कॉपी करके अब मैं जा रहा हूं मिटाने। हो गया। इसका सेकंड केस देखते हैं, आइए। चलिए सेम क्वेश्चन है बच्चों, find the velocity of image. अब क्वेश्चन चेंज कर लीजिए, क्वेश्चन नंबर टू हो गया, ठीक। और हमारे पास एक कोई मिरर है। चलिए इस बार बिना तलवार के हमने मिरर बना दी, डरो मत आप लोग। <laughs> ये हमारा मान लीजिए बच्चों मिरर है, ठीक, और ये ऑब्जेक्ट है जो कि लेफ्ट साइड प्लेस्ड है, और ये इसकी वेलोसिटी अभी भी कितनी है, माई फाइव मीटर पर सेकंड है इसकी स्पीड, या कह लो वेलोसिटी टुवर्ड द मिरर है, या राइट साइड जा रहा है। क्लियर? और इस बार, इस बार ये जो मिरर है रेस्ट पे नहीं है, ये मिरर भी मूव कर रहा है with a velocity two metre per second, वो भी किस तरफ, लेफ्ट साइड मूव कर रहा है। मिरर, मिरर किधर मूव कर रहा है, लेफ्ट साइड मूव कर रहा है। क्लियर हुई बात की नहीं? पक्का? अच्छा, यहाँ पे वेलोसिटी ऑफ मिरर जीरो नहीं है, रेस्ट पे नहीं है, इसलिए ये मत कह देना कि भैया वेलोसिटी ऑफ इमेज क्या होगी, माइनस फाइव होगी, ये आंसर नहीं होगा। क्लियर? अच्छा, अब आपको पता है इमेज कहाँ होगी, यहाँ पे होगी, इमेज बन रही होगी। हमें पता कर, क्या करना है, वेलोसिटी ऑफ इमेज यानी कि वी आई कैलकुलेट करना है। मैं आपको ऑप्शन दे दे रहा हूं। सबसे पहला ऑप्शन ए आपके लिए क्या हो सकता है, यहाँ पे माइनस फाइव मीटर पर सेकेंड हो सकता है, या आप कहिए बी ऑप्शन आपके लिए माइनस सेवन मीटर पर सेकेंड हो सकता है, या आपके लिए सी ऑप्शन आपके लिए क्या हो सकता है, माइनस थ्री मीटर पर सेकेंड, और एक ऑप्शन डी आपके लिए क्या हो सकता है, nine, minus nine metre per second. अब ये ऑप्शन इतना देने में समय इसलिए लगा है ताकि आपको कंफ्यूज कर सकूं, आप गलत ऑप्शन चूज करो। अब देखिए, चलिए वीडियो को पॉज करके ईमानदारी से वेलोसिटी ऑफ इमेज बताइए, इमेज की वेलोसिटी बताइए। आपके पास ए बी सी डी चार ऑप्शन है, हो गया। चलिए, जिन बच्चों का आंसर आया होगा, मैक्सिमम बच्चों का जो आंसर आया होगा वो आया होगा बी, या तो उन्होंने बोला होगा माइनस सेवन मीटर पर सेकेंड या माइनस थ्री मीटर पर सेकेंड या A minus five metre per second, इनमें से कोई आया होगा। हाँ मुझे पता है यही आया होगा, मगर ए ऑप्शन भी करेक्ट नहीं है, बी भी करेक्ट नहीं है, सी भी करेक्ट नहीं है। जो ऑप्शन कौन सा करेक्ट है? डी ऑप्शन करेक्ट है, माइनस नाइन मीटर पर सेकेंड। ये कैसे आ गया? किसी भी कॉन्सेप्ट से। देखिए बच्चों, जिन बच्चों ने रिलेटिव वेलोसिटी का कॉन्सेप्ट लगाया हो गया तो उनके हिसाब से माइनस सेवन मीटर पर सेकेंड आया होगा या माइनस थ्री मीटर पर सेकेंड आया होगा। रिलेटिव वेलोसिटी का कॉन्सेप्ट लगाए होंगे, मगर यहाँ पे गलत कर लिए होंगे क्योंकि वो सिर्फ देख के क्वेश्चन को सॉल्व कर रहे हैं, खुद से ट्राई पेन पेपर पे सॉल्व नहीं कर रहे। अब इसमें एक थोड़ा सा कॉन्सेप्ट लगेगा, क्या? आइए ध्यान से देखिए कैसे डी ऑप्शन सही है। आते हैं दिखाते हैं, उसके लिए हमें एक फॉर्मूला डराइव करना पड़ेगा। देखिए बच्चों, अभी आपने पढ़ा था अगर मिरर हमारा रेस्ट पे है तो उस केस में velocity of object is minus of velocity of image, ये होती है VO is equals to minus VI। अच्छा, क्लियर हो गई बात। ये फॉर्मूला बच्चों किसके रिस्पेक्ट में था? मिरर के रिस्पेक्ट में था। तो यहां पे हम क्या लिख सकते हैं, जरा ध्यान से देखिए इसी को, VOM माइनस VIM। अब कहोगे यहाँ बोथ साइड हमने एम एम क्यों लगा लिया? क्योंकि ये फॉर्मूला वेलोसिटी का या कह लो relation with respect to mirror था, इसलिए एम एम लगा लिया। इसमें कोई दिक्कत की बात नहीं होनी चाहिए, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। अच्छा भाई, ये वेक्टर क्वांटिटी है, लगा लो, कोई दिक्कत की बात नहीं, ठीक है। यहाँ पे वेक्टर क्वांटिटी है, डरने की बात नहीं है। अच्छा देखिए VOM का मतलब क्या है? अब ये एक रिलेटिव वेलोसिटी है। रिलेटिव वेलोसिटी जैसे देखिए velocity of object with respect to mirror, ये है VOM। VIM क्या है? Velocity of image with respect to mirror. क्या ये बात समझ में आई कि नहीं? अच्छा, इसी को बोलते हैं रिलेटिव वेलोसिटी। अगर मैं आपसे पूछूं VOM को हम क्या लिख सकते हैं? इसको हम लिख सकते हैं, बोलिए VO माइनस VM, यानी कि velocity of object minus velocity of mirror. Clear हुई बात कि नहीं? जैसे आपने याद करिए रिलेटिव वेलोसिटी जब मैंने पढ़ाई थी क्लास इलेवेंथ में, VAB क्या होता था याद करिए, VAB ये क्या है बोलो, velocity of A with respect to B। कैसे निकालते थे? VA माइनस VB, ऐसे ही तो निकालते थे बच्चों, याद करिए। तो उसी तरह हम यहां पे यही तो कर रहे हैं। VOM क्या होगा? VO माइनस VM, बात खत्म। क्लियर? बोलिए, इसको मिटा दें। चलिए, रिलेटिव वेलोसिटी समझ में आई, रिवाइज करा दिया है क्लास इलेवेंथ वाला टॉपिक। अब इज इक्वल्स टू यहां पे क्या लिखा है, माइनस वी आई एम, तो Minus V I M. I M को क्या लिख सकते हैं? इसका मतलब है velocity of image with respect to mirror. कैसे निकालोगे बोलिए? ये हो जाएगा V I minus V M. Clear हुई बात की नहीं? पक्का? अच्छा, फिर यहां पे देखिए जरा ध्यान से, ये माइनस अंदर मल्टीप्लाई करोगे तो क्या हो जाएगा? माइनस की जगह प्लस वी एम हो जाएगा, हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा? इधर प्लस वी एम और इधर माइनस वी एम पहले से, इसको इधर भेजोगे तो वी एम प्लस वी एम कितना हो जाएगा? टू वी एम हो जाएगा। क्या? टू वी एम हो जाएगा, ठीक है। इक्वल्स टू क्या हो जाएगा? देखिए इधर जरा ध्यान से, माइनस वी आई है, इसको इधर भेजोगे तो क्या हो जाएगा? V O plus V I, क्या हो जाएगा? वी ओ प्लस वी आई, ये आ जाएगा। यहां से V M velocity of mirror कितनी हो जाएगी? Velocity of object plus velocity of image upon two बच्चों, ये आ जाएगा। क्लियर? ये रिलेशन नोट करिए, ये रिलेशन तब लगाना है जब मिरर मूव कर रहा है, और जब रेस्ट पे है तो सिंपली ये वाला। क्लियर हुई बात की नहीं? पक्का समझ गए बच्चों? एक बात नोट करिएगा कि जो मिरर है, पहली बात तो बच्चों क्या है बोलिए, मिरर मूव कर रहा है, मूव्स कर रहा है, और साथ ही साथ ऑब्जेक्ट क्या है बच्चों? परपेंडिकुलर है। ऑब्जेक्ट क्या है? परपेंडिकुलर मूव कर रहा है मिरर के। क्लियर हुई बात की नहीं? पक्का समझ गए? कॉपी करिए। Velocity of Mirror कैसे निकालेंगे, उसका एक रिलेशन है VO plus VI upon two. VO क्या है? ऑब्जेक्ट की वेलोसिटी, और इमेज की वेलोसिटी VI है। अच्छा भैया यहाँ पे वेक्टर क्वांटिटी साइन लगा लेना भैया, सब वेक्टर हैं। क्लियर हुई बात की नहीं? सब वेक्टर हैं। क्लियर? अच्छा एक बात और नोट करके रखिएगा, क्या यहाँ पे जो आपको VM, VO, VI ये जो दिख रहे हैं टर्म, ये वे साइन के साथ रखने हैं, साइन कन्वेंशन के साथ रखना है। अगर कोई चीज लेफ्ट साइड मूव कर रही है, लेफ्ट साइड, तो भैया वो नेगेटिव, राइट साइड मूव कर रही पॉजिटिव, चाहे वेलोस, चाहे ऑब्जेक्ट हो या इमेज हो या मिरर हो। क्लियर? ये फॉर्मूला सबसे पहले कॉपी करिए, हो गया। अच्छा ये तो हो गया जब मिरर मूव कर रहा था। देखिए आप इस फॉर्मूले से यहां तक पहुंच सकते हो, कुछ नहीं करना। अगर आप कहो कि भैया बोलिए, आपसे मैं बोलूं मिरर हमारा रेस्ट पे है, क्या, जरा ध्यान से देखिए, रेस्ट पे है मिरर, तो उस केस में क्या होगा, V M equals to zero हो जाएगा, वी एम जीरो हो जाएगा। वी एम जीरो करोगे, टू को इधर भेजोगे, मल्टीप्लाई करोगे तो क्या हो जाएगा, zero equals to V O plus V I. फिर क्या कहोगे, एक चीज को इधर भेज दो तो आप कहोगे V O equals to minus V I.
समझ गए? क्लियर हुई बात की नहीं? पक्का समझ गए। अगर मिरर रेस्ट पे है, मिरर की वेलोसिटी जीरो है, तो VO is equals to minus V I, ये बात नोट करके रखिएगा। क्लियर? सब कुछ अच्छे समझा दिया है। अब आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर टू को सॉल्व करते हैं। इसी फॉर्मूले से क्वेश्चन नंबर टू को सॉल्व करते हैं। हो गया कॉपी? चलिए मिटा दे रहे हैं। चलिए देखिए, यहां से हम कह सकते हैं कि जो फॉर्मूला हमने डराइव किया था क्या था बच्चों, बोलिए? वी एम यानी कि वेलोसिटी ऑफ मिरर क्या होती है, velocity of object plus velocity of image upon two. इस फॉर्मूले को लगाइए और यहां पे नोट करिएगा ये सारे वेक्टर क्वांटिटी हैं, यानी कि विथ साइन रखना है। अच्छा, अब देखिए ये क्या है, फाइव मीटर पर सेकेंड किसकी वेलोसिटी है, ऑब्जेक्ट की वेलोसिटी है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। मिरर की वेलोसिटी क्या है बच्चों, टू मीटर पर सेकेंड है, किस साइड है, लेफ्ट साइड है, तो कितना रखोगे यहाँ पे वीएम की वैल्यू, बोलिए माइनस टू मीटर पर सेकेंड रखोगे, is equals to VO object की वेलोसिटी किस तरफ है, राइट साइड है, तो पॉजिटिव फाइव मीटर पर सेकेंड, इसलिए फाइव मीटर पर सेकेंड रखेंगे यहाँ पे। फिर plus V I velocity of image निकालना है अपॉन टू, कैसे होगा जरा ध्यान से देखो, इस टू को इधर भेजोगे कितना हो जाएगा, माइनस फोर हो जाएगा, is equals to five plus V I. फिर यहां से आप कहोगे वी आई क्या आ जाएगा, वेलोसिटी ऑफ इमेज, इधर भेजोगे माइनस नाइन मीटर पर सेकेंड आ जाएगी velocity of image. Velocity of image कितनी आ जाएगी, माइनस नाइन मीटर पर सेकेंड। अब समझ में आया ये लास्ट ऑप्शन डी कैसे करेक्ट है, ए बी सी जो बच्चे लगाए होंगे ऐसे ही सोच रहे होंगे भैया मिरर के रिस्पेक्ट में ये इधर आ रहा है लेफ्ट साइड, तो माइनस फाइव ले लिए होंगे और ऑप्शन नंबर ए बता दिए होंगे, या उन्होंने ये बोला होगा कि दोनों एक दूसरे के पास जा रहे हैं और इनकी वेलोसिटी कितनी हो जाएगी, माइनस सेवन हो जाएगी, ऐड हो जाएगी वेलोसिटी फाइव और टू, तो माइनस सेवन होगा। ये ऑप्शन भी गलत है। कई लोग डिफरेंस कर लिए होंगे फाइव माइनस टू थ्री और ये ऑब्जेक्ट ज्यादा इधर आ रहा है तेजी से तो माइनस थ्री होगा, सी ऑप्शन भी गलत है। क्लियर? कैसे लगाओगे, V M is equals to V O plus V I upon two. Clear? इस रिलेशन को याद करिए और नोट करिए। कॉपी हो गया, साइड हो रहे हैं। अभी तक आपने देखा कि ऑब्जेक्ट परपेंडिकुलर मूव कर रहा था, अब देखेंगे कि ये ऑब्जेक्ट इस मिरर के पैरेलल मूव करेगा तो क्या होगा। चलिए हो गया कॉपी, साइड हो रहे हैं।
तो आइए बच्चों अब देखते हैं second case, when object moves parallel to the mirror. मान लीजिए ये हमारा कोई एक Plane Mirror है, इसके लेफ्ट साइड कोई एक ऑब्जेक्ट प्लेस्ड है, उस ऑब्जेक्ट को हम यहाँ पे O से रिप्रेजेंट कर रहे हैं और ये ऑब्जेक्ट मूव कर रहा है किसी वेलोसिटी VO से। VO क्या है? वेलोसिटी ऑफ ऑब्जेक्ट। और नोट करने वाली बात क्या है, इस बार हमने ऑब्जेक्ट की वेलोसिटी कैसे ली है, इस मिरर के पैरेलल ली है और ये ऑब्जेक्ट ऊपर की तरफ मूव कर रहा है, पॉजिटिव वाई एक्सिस की तरफ मूव कर रहा है। तो मैं आपसे पूछूं इमेज की वेलोसिटी क्या होगी, उसका डायरेक्शन क्या होगा, उसके लिए क्या करना पड़ेगा, आइए ध्यान से देखिए बच्चों। अगर ऑब्जेक्ट लेफ्ट साइड है तो इमेज इस मिरर के राइट साइड बनेगी। अच्छा चलिए सबसे पहले इमेज का फॉर्मेशन करते हैं। इमेज कहीं यहां पे बनेगी आई इमेज। अच्छा एक बात नोट करिए कि अगर इस मिरर के लेफ्ट साइड जो ऑब्जेक्ट रखा है पैरेलली मूव करेगा ऊपर की तरफ, तो ये इमेज भी ऊपर की तरफ मूव करेगी पैरेलली टू द मिरर। क्या ये बात समझ में आई कि नहीं? इसका मतलब ये है कि भाई इमेज के पास भी कुछ वेलोसिटी होगी। मान लेते हैं ये वी आई वेलोसिटी से मूव करना है। अच्छा एक बात और नोट करिएगा, जिस वेलोसिटी से ये ऑब्जेक्ट ऊपर की तरफ पैरेलली मूव करेगा मिरर के, उसी तरह ये इमेज भी सेम वेलोसिटी से मूव करेगी इस मिरर के पैरेलल, वो भी ऊपर की तरफ। हाँ या ना? अच्छा तो यहां से हम कह सकते हैं कि अगर ऑब्जेक्ट की velocity is equals to the velocity of image, यहां पे हम कह सकते हैं, क्या ये बात समझ में आई कि नहीं? अगर ऑब्जेक्ट इस मिरर के पैरेलल मूव कर रहा है किसी वेलोसिटी से, सेम वेलोसिटी से ये इमेज भी इस मिरर के पैरेलली मूव करेगी ऊपर की तरफ सेम डायरेक्शन में। ध्यान दीजिएगा, ये ऑब्जेक्ट पॉजिटिव वाई एक्सिस में मूव कर रहा है तो ये इमेज भी पॉजिटिव वाई एक्सिस में मूव करेगी, इसलिए यहां पे नेगेटिव साइन नहीं लगाए हैं। प्रीवियस केस में देखा था जब ऑब्जेक्ट आपका इस मिरर के परपेंडिकुलर मूव कर रहा था, उस केस में माइनस साइन था, यहां पे नेगेटिव साइन नहीं होगा क्योंकि ऑब्जेक्ट और इमेज का वेलोसिटी का डायरेक्शन सेम है। हाँ या ना? क्लियर हुई बात कि नहीं? अच्छा कोई दिक्कत की बात नहीं है। अगर मैं आपसे कहूं ये ऑब्जेक्ट भाई 2 मीटर पर सेकंड की वेलोसिटी से ऊपर जा रहा है तो ये इमेज भी 2 मीटर पर सेकंड की वेलोसिटी से ऊपर जाएगा। इसका फील करते हैं। इसका मतलब ये है कि अगर ऑब्जेक्ट 2 मीटर डिस्टेंस कवर करेगा एक सेकंड में, मान लेते हैं ये ऊपर गया कुछ, ठीक है, बोलिए दो मीटर डिस्टेंस इसने कवर कर लिया, तो इमेज भी क्या होगी बच्चों, दो मीटर डिस्टेंस कवर करेगी और यहां पे पहुंच जाएगी। बोलिए इसका मतलब यह है ऑब्जेक्ट और इमेज इक्वल डिस्टेंस कवर करेंगे in equal interval of time. ठीक है, अगर ऑब्जेक्ट दो मीटर ऊपर जाएगा एक सेकंड में तो ये इमेज भी दो मीटर ऊपर जाएगी एक सेकंड में। क्लियर हुई बात कि नहीं? पक्का समझ के यहां पे माइनस साइन मत लगाना। क्लियर? अच्छा, अगर मैं आपसे कहूं भाई इस केस में तो चलिए मिरर हमारा रेस्ट पे था, मान लेते हैं मिरर भी मूव कर रहा है, मगर मिरर कैसे मूव कर रहा है, इस तरह मूव कर रहा है। मान लीजिए ये आपका मिरर है और ये मूव कर रहा है वी एम वेलोसिटी से। इस बार वेलोसिटी ऑफ मिरर रेस्ट पे नहीं है, मगर नोट करिएगा ये मिरर कैसे मूव कर रहा है, पैरेलली मूव कर रहा है ऑब्जेक्ट के, तो उससे कोई भी इफेक्ट नहीं होगा वेलोसिटी ऑफ ऑब्जेक्ट पे, ना ही वेलोसिटी ऑफ इमेज पे, जो थी वही रहेगी। क्लियर? तो एक बात नोट कर लीजिए यहां पे क्या बच्चों, नो इफेक्ट ऑन वीओ और वीआई, वेलोसिटी ऑफ ऑब्जेक्ट और इमेज, बोलिए on parallel motion of mirror. Mirror के पैरेलल मोशन से ऑब्जेक्ट की वेलोसिटी और इमेज की वेलोसिटी पे कोई भी इफेक्ट नहीं होगा, जो थी वो रहेगी। क्लियर? पक्का? अच्छा, अरे सोचो यार, ये मिरर भी ऊपर की तरफ मूव कर रहा है, इसका मतलब क्या है, इस मिरर की लेंथ बढ़ती जाएगी बढ़ती जाएगी, ऑब्जेक्ट भी ऐसे मूव कर रहा है, तो कोई दिक्कत की बात थोड़ी ना है, इमेज भी ऐसे जाती जाएगी जाती जाएगी, कोई इफेक्ट नहीं होगा। क्लियर? समझ गए? इसको नोट करिए सबसे पहले। पक्का हो गया? चलिए अब एक केस करते हैं जिसमें ना ही ऑब्जेक्ट परपेंडिकुलर मूव करेगा मिरर के, ना ही पैरेलल मूव करेगा, किसी एंगल पे मूव करेगा। आइए देखते हैं, वो क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, मिटा दें, कॉपी हो गया। चलिए देखिए बच्चों, सबसे पहले लिखिए क्वेश्चन नंबर थ्री, क्या कह रहा है, फाइंड velocity of image. आइए ध्यान से देखिए, सबसे पहले डायग्राम बना के आपको एक्सप्लेन करते हैं क्वेश्चन क्या है। बाहुबली की तलवार है, घोंस देंगे। चलिए बना लेते हैं एक मिरर पहले।
ठीक, मान लीजिए ये बच्चों हमारा एक कोई मिरर है, ठीक, और इसके लेफ्ट साइड कोई एक ऑब्जेक्ट प्लेस्ड है ओ, और ये जो ऑब्जेक्ट है बच्चों इसकी जो वेलोसिटी है वो कितनी है, मान लीजिए five under root two metre per second इसकी वेलोसिटी है, और ये किसी एंगल पे प्रोजेक्ट कर दिया गया है इस मिरर के अलोंग। अच्छा, और ये एंगल मान लेते हैं हॉरिजॉन्टल से हमको गिवन है क्वेश्चन में 45 डिग्री। क्लियर। अब मैं आपसे पूछूं, अगर ऑब्जेक्ट 5 अंडर रूट मीटर पर सेकंड की वेलोसिटी से मूव कर रहा है एट एन एंगल 45 डिग्री, तो इमेज का वेलोसिटी क्या होगा? जल्दी से वीडियो को पॉज करके क्वेश्चन को ट्राई करिए। हो गया पक्का? चलिए देखिए हमें क्या निकालना है, Velocity of Image. क्लियर बोलिए। अच्छा, अब इसके लिए क्या करना पड़ेगा जरा ध्यान से देखिए। इस वेलोसिटी के पास, इस ऑब्जेक्ट की जो वेलोसिटी है इसके पास दो कंपोनेंट है। एक आप कहोगे जब इसका क्या करोगे, इसका जब आप स्प्लिटिंग करोगे इस वेक्टर की तो क्या होगा, एक इसका एक्स के अलोंग कंपोनेंट मिलेगा और एक वाई के अलोंग, या कह लो परपेंडिकुलर वेलोसिटी होगी इस मिरर के एक, और एक इसकी पैरेलल वेलोसिटी। अच्छा, इस ऑब्जेक्ट की वेलोसिटी के पास दो कंपोनेंट हैं, एक परपेंडिकुलर और एक पैरेलल वाली, या कह लो हॉरिजॉन्टल और एक वर्टिकल, मतलब वही है। इस बार ना ही ये परपेंडिकुलर है ना ही पैरेलल है, उसके कहीं बीच से पास कर रहा है इसकी वेलोसिटी, कोई दिक्कत नहीं है। आइए ध्यान से देखिए कैसे करना पड़ेगा। सबसे पहले इस मिरर को थोड़ा एक्सटेंड कर लेते हैं, ठीक है। छी छी गंदा हो गया। चलिए ये हमारा मिरर थोड़ा एक्सटेंड कर लिया। चलिए, और ऑब्जेक्ट यहां था, हम क्या करेंगे, जो इस ऑब्जेक्ट की वेलोसिटी है फाइव अंडर रूट टू, इसका क्या करेंगे, इसका स्प्लिटिंग करेंगे, तो इसका एक कंपोनेंट ये मिलेगा बच्चों एक्स के अलोंग, या कह लो परपेंडिकुलर वेलोसिटी, we perpendicular बोल देते हैं। अच्छा, और एक क्या होगा, इसका पैरेलल वेलोसिटी ये मिलेगा, जिसको हम we parallel बोल देते हैं। क्लियर। अच्छा, वी परपेंडिकुलर कैसे निकालोगे, आइए ध्यान से देखिए। ये एंगल कितना है बच्चों, 45 डिग्री है। अच्छा, तो देखिए वी परपेंडिकुलर क्या होगा, ये हो जाएगा five under root two cos 45। इसका कंपोनेंट कैसे लोगे, five under root two cos 45, ये वी परपेंडिकुलर होगा, तो यहां से निकालिए वी परपेंडिकुलर कितना होगा, five under root two cos 45। इसकी वैल्यू आप कैलकुलेट कर सकते हैं कितनी आएगी। देखिए five under root two cos 45 होता है one by under root two, यहां से under root two under root two cancel हो जाएगा।
तो आपका आंसर आ जाएगा यहाँ पे 5। तो यहाँ से आप कह सकते हैं इस ऑब्जेक्ट की परपेंडिकुलर वेलोसिटी वाला कंपोनेंट कितना आ जाएगा बच्चों, 5 आ जाएगा। इसी तरह आप इस ऑब्जेक्ट की पैरेलल वेलोसिटी वाला कंपोनेंट वी पैरेलल बड़े आराम से निकाल सकते हो। कैसे, ध्यान से देखिए, वेलोसिटी थी 5 अंडर रूट टू, इसका ये वाला कंपोनेंट क्या होगा बच्चों, कैसे निकालोगे, 5 अंडर रूट टू साइन 45, ये हो जाएगा ऊपर की तरफ। तो यहां से आप कह सकते हो वी पैरेलल कितना हो जाएगा, बोलिए 5 अंडर रूट टू साइन 45। ठीक है, यहां से आप वी पैरेलल निकाल सकते हो, 5 अंडर रूट टू साइन 45 होता है 1 by under root two, under root two under root two cancel हो जाएंगे, बड़े आराम से आपका वैल्यू आ जाएगा 5। तो यहां से आप कह सकते हो इस ऑब्जेक्ट की जो पैरेलल वेलोसिटी वाला कंपोनेंट होगा, जो इसको ऊपर ले जा रहा होगा, वो कितना होगा बच्चों, 5 मीटर पर सेकेंड। या आप सिंपली 5 भी लिख सकते हो। क्लियर। अब हमें क्या निकालना है, इमेज की वेलोसिटी निकालना है, यानी कि वी आई। आइए पता करते हैं इमेज कहाँ पे बनेगी। भाई ऑब्जेक्ट कहाँ था, इसके लेफ्ट साइड था, तो इमेज कहाँ बनेगी, राइट साइड बनेगी। ठीक है, तो कोई दिक्कत की बात नहीं है। ऑब्जेक्ट हमारा यहाँ है, इमेज कहीं यहाँ पे बनेगी बच्चों। तो मान लेते हैं इमेज कहीं यहाँ पे बनेगी, आई इमेज। अच्छा, कोई दिक्कत की बात नहीं है। अब देखिए इस इमेज की वेलोसिटी जो होगी उसके पास भी दो कंपोनेंट होंगे, क्योंकि ऑब्जेक्ट के पास दो कंपोनेंट थे, एक परपेंडिकुलर वेलोसिटी वाला और एक पैरेलल वाला। हाँ या ना, क्लियर। अच्छा देखिए बच्चों, अगर आप पैरेलल वेलोसिटी वाली भूल जाओ, पैरेलल वेलोसिटी का कंपोनेंट भूल जाओ, सिर्फ परपेंडिकुलर वेलोसिटी को देखो, ये आपका मिरर और ऑब्जेक्ट की परपेंडिकुलर वेलोसिटी कितनी है, 5 है। ये ऑब्जेक्ट इस परपेंडिकुलर वेलोसिटी की वजह से टुवर्ड 5 मीटर पर सेकंड की वेलोसिटी से इस मिरर के टुवर्ड जा रहा है। ठीक है, तो उसी तरह ये इमेज भी परपेंडिकुलर मूव करेगी, इस, इस मिरर के परपेंडिकुलर मूव करेगी, वो भी टुवर्ड द मिरर। क्लियर। अच्छा, किस वेलोसिटी से, 5 वेलोसिटी से, या कह लो 5 मीटर पर सेकंड की वेलोसिटी से। क्लियर। उसी तरह अगर मैं आपसे कहूं इस परपेंडिकुलर वेलोसिटी को भूल जाओ, तो क्या देखोगे, ये ऑब्जेक्ट की जो पैरेलल वाली वेलोसिटी है ये इसको ऊपर ले जा रही है पॉजिटिव वाई एक्सिस में 5 मीटर पर सेकंड की वेलोसिटी से। तो भैया ये इमेज भी 5 मीटर पर सेकंड की वेलोसिटी से ऊपर जा रहा होगा पॉजिटिव वाई एक्सिस में। खत्म बात। अरे भाई सोच रहे होगे ये 5 5 कैसे आया, चलो प्रूव कर देते हैं। ठीक है, अभी आपने पढ़ा था एक रिलेशन, बोलिए बच्चों, V I equals to minus V O.
किस केस में? जब आपका ऑब्जेक्ट परपेंडिकुलर मूव करता था मिरर के। ये कौन सा केस है? परपेंडिकुलर, और मिरर रेस्ट पे होता था, ये केस है। देखिए हमें इमेज की वेलोसिटी निकालना है, यानी कि वी आई निकालना है। ऑब्जेक्ट की वेलोसिटी वो भी परपेंडिकुलर वाली, पता है ऑब्जेक्ट की वेलोसिटी परपेंडिकुलर वाली 5, यहाँ पे 5 रखेंगे कितना आएगा? माइनस फाइव हो जाएगा, यानी कि वी आई वो भी परपेंडिकुलर वाला। कौन सा बच्चों नोट करिएगा, यहाँ पे लिख लीजिए परपेंडिकुलर वेलोसिटी वाला कितना है? माइनस फाइव। माइनस फाइव यानी कि इस तरफ होगा, इस इमेज की वेलोसिटी वो भी परपेंडिकुलर वाली माइनस फाइव यानी कि लेफ्ट साइड होनी चाहिए, नेगेटिव एक्स एक्सिस में। क्लियर? इसलिए हमने इधर ली है डायरेक्शन। समझ गया कि नहीं समझ गया? पक्का? अच्छा, अगर बात करें पैरेलल वेलोसिटी क्या होगी इस इमेज की, कैसे आई 5, आओ दिखा देते हैं। अभी आपने पढ़ा था V I is equals to V O, यहां पे नेगेटिव साइन नहीं होता है अगर ऑब्जेक्ट कैसे मूव कर रहा है, पैरेलल टू द मिरर। तो ठीक है, यहां से आप कह सकते हो इमेज की वेलोसिटी कितनी होगी, वी ओ के बराबर। वी ओ क्या है? इस ऑब्जेक्ट की वेलोसिटी जो पैरेलल वाली है कितनी, 5, क्या है 5। समझ गए बच्चों, ये कौन सी है? पैरेलल Velocity of Image कितनी है, प्लस फाइव आ रही है, क्योंकि ये ऑब्जेक्ट भी पॉजिटिव वाई एक्सिस में मूव कर रहा था, तो ये इमेज भी पैरेलल वेलोसिटी का जो कंपोनेंट होगा वो प्लस फाइव होगा। क्लियर? समझ गए कि नहीं समझ गए? यहां पे देखिए जरा ध्यान से। अच्छा, कोई दिक्कत की बात नहीं है। अब मैं आपसे पूछूं इस इमेज की वेलोसिटी का वेक्टर फॉर्म दिखाओ, तो कोई दिक्कत नहीं है। आप यहां से कहोगे, बोलिए velocity of image in vector form. भाई इस इमेज की जो वेलोसिटी है, एक इसके पास कंपोनेंट है क्या, 5 मीटर पर सेकंड, किस डायरेक्शन में, नेगेटिव एक्स एक्सिस के अलोंग, तो आप कहोगे बोलिए माइनस फाइव आई कैप, और एक इसके पास पॉजिटिव वाई एक्सिस में कंपोनेंट है 5 मीटर पर सेकंड, कितना, तो आप कहोगे plus five J cap. Clear? X axis के लिए लिखते हैं आई कैप और वाई के लिए लिखते हैं जे कैप। क्लियर? अच्छा, ये आ गया velocity of image in vector form, ये भी आंसर करेक्ट है, कोई दिक्कत नहीं है। अगर आपसे मान लीजिए क्वेश्चन में पूछ रहा है मैग्नीट्यूड ऑफ इमेज कितना होगा, यानी कि मैग्नीट्यूड ऑफ इमेज कैसे निकालते हैं आपको पता होगा बच्चों, बोलिए अंडर रूट में कैसे निकालते हैं, जो आई के साथ जुड़ा होता है उसका स्क्वायर प्लस जो जे के साथ जुड़ा होता है उसका स्क्वायर। तो यहां से कहोगे माइनस फाइव का स्क्वायर प्लस फाइव का स्क्वायर, ठीक है, इसको जब सॉल्व करोगे तो कितना हो जाएगा, पच्चीस पच्चीस यानी कि पचास, और ये हो जाएगा, इसकी जो वैल्यू आएगी ये भी कितनी आएगी, फाइव अंडर रूट टू आएगी, बोलिए मीटर पर सेकेंड। क्लियर हुई बात कि नहीं? इस इमेज की वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड कितना होगा, five under root two metre per second. Clear? चाहे तो आप ऐसे दिखा भी सकते हो, इमेज भी ऐसे मूव कर रहा होगा, कैसे, ऐसे five under root two metre per second से।
क्लियर, समझ गए? देखिए अगर ऑब्जेक्ट 5 अंडर रूट 2 मीटर पर सेकंड से एट एन एंगल 45 डिग्री मूव करेगा तो इमेज भी, नोट करिएगा, इमेज भी कैसे मूव करेगी, 5 अंडर रूट 2 मीटर पर सेकंड की वेलोसिटी से, को भी किस डायरेक्शन में, इस डायरेक्शन में। ऑब्जेक्ट टुवर्ड जा रहा है मिरर के और इमेज भी टुवर्ड जाएगी, कितने एंगल पे, 45 डिग्री के एंगल पे। क्लियर, समझ गए? पक्का? कॉपी करिए, साइड हो रहे हैं, फिर करते हैं कुछ और केस के क्वेश्चन। तो आइए बच्चों चलिए सॉल्व करते हैं क्वेश्चन नंबर 4 इस लेक्चर का। बहुत ही ताबड़तोड़ क्वेश्चन है, इस टाइप के क्वेश्चन आपके एग्जाम्स में पूछे जाते हैं, तो ध्यान से देखिए क्वेश्चन में हमसे क्या कह रहा है। Find velocity of image. Question में हमको एक कोई Plane Mirror गिवन है और उसके लेफ्ट साइड कोई एक ऑब्जेक्ट गिवन है जो मूव कर रहा है with a velocity 5 metre per second और इसका angle of projection from the horizontal हमको गिवन है 37 डिग्री। अच्छा, और साथ ही साथ इस बार हमारा जो मिरर है वो भी मूव कर रहा है विथ वेलोसिटी 2 मीटर पर सेकेंड, वो भी नेगेटिव एक्स एक्सिस के अलोंग या कह लो लेफ्ट साइड मूव कर रहा है। तो हमें क्या कैलकुलेट करना है, Velocity of Image कैलकुलेट करना है, यानी कि वी आई कैलकुलेट करना है। तो चलिए वीडियो को पॉज करके क्वेश्चन को ट्राई करिए, आपसे हो सकता है। हो गया, ट्राई करने जा रहा हूं, ध्यान से देखिए। अब इस बार देखिए बच्चों, जैसा कि आपने देखा था क्वेश्चन नंबर 3, उस केस में भी इस वेलोसिटी के पास दो कंपोनेंट हैं, एक हॉरिजॉन्टल और एक वर्टिकल। जो हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट होगा उसी को हम बोलते हैं परपेंडिकुलर वेलोसिटी और वर्टिकल कंपोनेंट को बोलते हैं पैरेलल वेलोसिटी। अच्छा, तो क्यों ना हम इस वेलोसिटी के कंपोनेंट अलग-अलग कर लेते हैं। तो देखिए क्या हो जाएगा, इस मिरर को थोड़ा एक्सटेंड कर लो। चलिए, ये ऑब्जेक्ट यहाँ था, मान लीजिए ये ऑब्जेक्ट है हमारा वहीं पे, और इसके पास वेलोसिटी है 5 मीटर पर सेकेंड और इसका एंगल ऑफ प्रोजेक्शन हमको गिवन है 37 डिग्री। अच्छा, अब हमें क्या करना है, इस वेलोसिटी के कंपोनेंट लेने हैं। इस वेलोसिटी का एक कंपोनेंट होगा इस डायरेक्शन में, बोलिए हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट क्या हो जाएगा बच्चों, वो हो जाएगा आप कहोगे वी परपेंडिकुलर, ठीक, और इसका एक वर्टिकल कंपोनेंट ऊपर की तरफ होगा जिसको हम बोलते हैं वी पैरेलल। अच्छा, कोई दिक्कत की बात नहीं है। अब मैं पूछूं परपेंडिकुलर वेलोसिटी जो आप देख रहे हो यहाँ पे परपेंडिकुलर वेलोसिटी, इसकी वैल्यू कितनी होगी? देखिए बच्चों, वी परपेंडिकुलर किसके बराबर होगा, ये 5 है और एंगल है 37 डिग्री, तो इसका कंपोनेंट क्या हो जाएगा 5 कॉस 37, क्या हो जाएगा 5 कॉस 37। तो यहां से आप कह सकते हो वी परपेंडिकुलर कैसे निकालेंगे, 5 कॉस 37 डिग्री। क्लियर, यहां से आप कैलकुलेट कर सकते हो 5 इंटू कॉस 37 कितना होता है, 4/5 होता है, कितना होता है 4/5 होता है। 5 से 5 मर जाएगा, यहाँ पे v perpendicular 4 metre per second आ गया। यहाँ से आप कहोगे इस ऑब्जेक्ट की परपेंडिकुलर वाली वेलोसिटी कितनी आ रही है, 4 मीटर पर सेकेंड। क्लियर हुई बात कि नहीं, पक्का? अच्छा, इसी तरह हम इस पैरेलल वेलोसिटी को भी निकाल सकते हैं। पैरेलल कंपोनेंट वाली वेलोसिटी we parallel कैसे निकालोगे? ये हो जाएगा, बोलिए फाइव साइन थर्टी सेवन, बोलिए फाइव साइन थर्टी सेवन। तो यहां से आप कह सकते हो वी पैरेलल क्या हो जाएगा, फाइव साइन थर्टी सेवन डिग्री। यहां से आप वी पैरेलल निकाल सकते हो बड़े आराम से, five into sine thirty seven. Sine thirty seven की वैल्यू कितनी होती है, ये होती है थ्री बाई फाइव बच्चों। यहाँ से फाइव से फाइव मर जाएगा और वी पैरेलल कितना आ जाएगा, थ्री मीटर पर सेकेंड। कितना आ गया बच्चों, थ्री आ गया। क्लियर? अच्छा, अब हमने ऑब्जेक्ट के कंपोनेंट्स निकाल लिए हैं, वेलोसिटी के कंपोनेंट्स निकाल लिए हैं। एक परपेंडिकुलर वेलोसिटी इसके ऊपर जो इसको क्या कर रही है, इस मिरर के टुवर्ड ले जा रही है, ठीक है, कितनी, फोर मीटर पर सेकेंड। और एक वेलोसिटी जो इसको ऊपर ले जा रही है जिसको हम बोल रहे हैं वी पैरेलल, कितनी, थ्री मीटर पर सेकेंड। नोट करिएगा इस बार ये मिरर भी मूव कर रहा है कितने से बच्चों, टू मीटर पर सेकेंड से। अच्छा, कोई दिक्कत की बात नहीं है। <coughs> एक बात तो आपको पता है, इमेज कहां बनेगी, इमेज इसके राइट साइड बनेगी बच्चों, इस मिरर के राइट साइड बनेगी। ऑब्जेक्ट यहां था तो इसके जस्ट अपोजिट इधर बनेगी इमेज, ठीक। ये मान लीजिए हमारा इमेज आई हो गई, ठीक। अच्छा, अब मैं आपसे पूछूं इस इमेज की वेलोसिटी क्या होगी। उसके पास भी दो कंपोनेंट होंगे, एक परपेंडिकुलर वेलोसिटी वाला और एक पैरेलल वाला। अच्छा, कोई दिक्कत की बात नहीं है। आपने पढ़ा था अगर ऑब्जेक्ट इस मिरर के पैरेलल मूव कर रहा है, वी पैरेलल वेलोसिटी से कितना है, थ्री मीटर पर सेकेंड, तो ये इमेज भी पैरेलली मूव करेगी विथ सेम वेलोसिटी। कितनी होगी, अगर ये थ्री मीटर पर सेकेंड है तो ये भी ऊपर कितने से जाएगा, थ्री मीटर पर सेकेंड की वेलोसिटी से ये भी ऊपर जाएगा। हाँ या ना? बात करें परपेंडिकुलर वेलोसिटी को, देखिए फोर मीटर पर सेकेंड है तो ये कितनी होगी, इसकी परपेंडिकुलर वेलोसिटी कुछ ऐसे जाएगी, मगर उसकी वैल्यू कितनी होगी, फोर मीटर पर सेकेंड नहीं, क्योंकि इस बार मिरर भी मूव कर रहा है, मिरर रेस्ट पे नहीं है। क्लियर? हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी तो सेम रहेगी, थ्री पहले थी अभी भी थ्री है इमेज की, मगर ऑब्जेक्ट की जो परपेंडिकुलर वेलोसिटी है फोर, वो इमेज की नहीं रहेगी, चेंज हो जाएगी, क्योंकि यहाँ पे हमारा मिरर भी मूव कर रहा है। आइए देखते हैं पहले ये थ्री कैसे आया और परपेंडिकुलर वेलोसिटी कैसे निकालेंगे इमेज की। देखिए बच्चों, आपने पढ़ा था V I is equals to V O, ये फॉर्मूला पढ़ा था। जब कोई ऑब्जेक्ट मिरर के पैरेलल मूव कर रहा है, किसके बच्चों, नोट करेगा, ये था पैरेलल वाला केस, तो यहां से आप कह सकते हो वी आई बड़े आराम से निकाल सकते हो। ऑब्जेक्ट की पैरेलल वेलोसिटी क्या है, थ्री मीटर पर सेकेंड, ठीक है, वो भी किस डायरेक्शन में, पॉजिटिव वाई एक्सिस में। तो भैया इमेज भी यहाँ पे वीओ की वैल्यू रख दो पैरेलल वाली वेलोसिटी का, कितना है 3 मीटर पर सेकेंड। क्लियर हुई बात की नहीं? तो Velocity of Image पैरेलल वाली, इस मिरर के पैरेलल वाली कितनी है, 3 मीटर पर सेकेंड। देखिए क्लियर, समझ गए? अच्छा, अब देखिए बात करें परपेंडिकुलर वेलोसिटी क्या होगी, इस डायरेक्शन वाली कैसे निकालोगे? उसके लिए मैंने आपको बताया था कि भैया अगर आपका मिरर मोशन में है, मिरर मोशन में है और तो उसके लिए आपने एक फॉर्मूला पढ़ा था, याद करिए, V M is equals to V O plus V I, ये फॉर्मूला आपने पढ़ा था अपॉन टू। क्लियर? ये कब लगाते थे? जब आपका ऑब्जेक्ट परपेंडिकुलर मूव कर रहा है और साथ ही साथ मिरर मोशन में भी है, मिरर भी मोशन में है। क्लियर? अच्छा, तो यहाँ पे हम बड़े आराम से वी आई निकाल सकते हैं। कैसे? Velocity of Mirror हमको पता है 2 मीटर पर सेकेंड, वो भी किस डायरेक्शन में, लेफ्ट साइड मूव कर रहा है। बोलिए लेफ्ट साइड मूव कर रहा है तो माइनस टू लेंगे। बोलिए Velocity of Mirror कितनी है, minus two. Velocity of object हमको बच्चों पता है कितनी है, वो भी परपेंडिकुलर। देखिए ये फॉर्मूला किसके लिए, परपेंडिकुलर वेलोसिटी के लिए। तो यहाँ पे ऑब्जेक्ट की वेलोसिटी परपेंडिकुलर वाली कितनी है, 4 मीटर पर सेकेंड, वो भी राइट साइड तो पॉजिटिव लेंगे, ठीक है, 4 प्लस वी आई। वी आई क्या है, Velocity of Image जो कैलकुलेट करना है, अपॉन 2 है बच्चों। फिर यहां से आप कैलकुलेट कर सकते हो बड़े आराम से, माइनस फोर यहां पे हो जाएगा, बोलिए 4 हो जाएगा यहां पे भी, प्लस वी आई, यहां पे आप वी आई निकाल सकते हो। वी आई कितना आ जाएगा बच्चों, माइनस एट मीटर पर सेकंड आ जाएगा। Clear, minus eight metre per second आ जाएगा। इसका मतलब यह है कि जो ऑब्जेक्ट की वेलोसिटी परपेंडिकुलर वाली थी 4 मीटर पर सेकंड थी, मगर इमेज की परपेंडिकुलर वेलोसिटी कितनी होगी, minus eight metre per second. Minus क्या बता रहा है, ये वेलोसिटी का जो इमेज की जो वेलोसिटी है परपेंडिकुलर वाली, वो नेगेटिव डायरेक्शन में 8 मीटर पर सेकंड। क्लियर, समझ गए कि नहीं समझ गए? पक्का? चलिए कॉपी करिए और बताइए वेक्टर फॉर्म में Velocity of Image क्या होगी। तो बताइए बच्चों, क्या आपने यहाँ पे इमेज की वेलोसिटी निकाल ली है इन वेक्टर फॉर्म? आइए ध्यान से देखिए, यहाँ से आप कह सकते हो V I velocity of image in vector form क्या होगी। इस इमेज के पास दो वेलोसिटी है, एक नेगेटिव एक्स एक्सिस में कितनी है 8 मीटर पर सेकेंड, मगर नेगेटिव एक्स एक्सिस में है तो क्या लिखना पड़ेगा वेक्टर फॉर्म के लिए, माइनस एट आई कैप, फिर प्लस इस वेलोसिटी, इस इमेज के पास एक पॉजिटिव वाई एक्सिस में वेलोसिटी है 3 मीटर पर सेकेंड, तो लिखोगे यहाँ पे बोलिए थ्री जे कैप। क्लियर? तो ये आ गया Velocity of Image in vector form. अगर आपसे कोई मैग्नीट्यूड निकालने को कह रहा है तो यहाँ पे आप निकाल सकते हो Velocity of Image का मैग्नीट्यूड कितना होगा, बोलिए अंडर रूट में माइनस एट का स्क्वायर प्लस थ्री का स्क्वायर। इसको जब आप सॉल्व करोगे तो आपकी जो वैल्यू आएगी बच्चों अंडर रूट में कितनी आएगी, 73 आएगी। क्लियर, समझ गया कि नहीं समझ गया? अच्छा, तो इस इस इमेज की वेलोसिटी कितनी है बोलिए। देखिए इसके पास एक इधर है और एक वेक्टर इधर है, तो इसका रिजल्टेंट क्या होगा, वही होगा जो इसका आपने मैग्नीट्यूड निकाला है, कितना, अंडर रूट 73। समझ गए? तो यहां से आप देख सकते हो Velocity of Image आ चुका है। वेक्टर फॉर्म में बोल रहा है तो ये बोलना minus eight I cap plus three J cap, magnitude पूछ रहा है तो अंडर रूट 73। तो ये था पूरा ओवरऑल लेक्चर। पहले कॉपी करिए, साइड हो रहे हैं। तो चलिए बच्चों खत्म करते हैं इस लेक्चर को एक शायरी से, ध्यान से सुनिएगा, बहुत ही जबरदस्त शायरी है, दिल वाली प्यार वाली। कब तक वो मेरी मोहब्बत को इनकार करेगी, आज नहीं तो कल कभी ना कभी मुझसे प्यार करेगी। उसको इश्क की याद में हम इतना जला देंगे, मेरी मोहब्बत का वो इजहार सरेआम करेगी। तो चलिए पढ़ाई करते रहें, ऑल द वेरी बेस्ट। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में जिसमें हमें आपको पढ़ाना है स्फेरिकल मिरर। चलिए tata bye bye see you.